सतर के दशक में राजकपूर ने अपनी सबसे चर्चित फिल्म सत्यम शिवम सुंदरम की योजना बनाई थी फिल्म में एक खुबसूरत आवाज लेकिन बस सूरत चेहरे वाली लड़की की कहानी दिखाए गई थी इस फिल्म में शशिकपूर और जीनत अमान लीड रोल में नजर आये थे वैसे इस फिल्म से जुड़े कई किस्से हैं जिन में से एक किस्सा राजकपूर का शशिकपूर को एक अरजीब सा नाम देने का भी है ये नाम था टैक्सी राज कपूर ने क्यूं दिया था शची कपूर को ये नाम क्या थी इसके पीछे की वज़ा बताएंगे आपको आज के रिल डिवाइन में मगर उससे पहले अगर आपने नहीं किया है रिल डिवाइन को सब्सक्राइब तो अभी कीजिए और साथ में लगा बेल आइकन प्रेस करके नोटिफिकेशन ओल पर क्लिक कीजिए हलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं है रिल डिवाइन और मैं हूं फरहा सत्यम शिवम सुंदरम एक दमदार कहानी वाली फिल्म है हाला कि ये रिलीस के बाद मूवी को लेकर काफी विवाद भी हुआ था लेकिन वक्त के साथ साथ ये मूवी एक कल्ट फिल्म बन गई सत्यम शिवम सुंदरम से कई दिल्चस्प किस से जुड़े हुए हैं इस क्लासिक फिल्म से स्वरकोकिला लदामंगेशकर का भी कनेक्शन है राजकपूर की बेटी रितुननदा ने अपनी किताब राजकपूर स्पीक्स में बताया कि सत्यम शिवम सुंदरम की कहानी लदामंगेशकर से एंस्पायर थी राजकपूर जब सत्यम शिवम सुंदरम बना रहे थे तब उनके दिमाग में हीरो के तौर पर चोटे भाई शशी कपूर थे उस दौर में शशी कपूर सुपरस्टार बन चुके थे और बहुत ज्यादा बिजी रहते थे राजकपूर ने अपनी फिल्म में शशी कपूर को लेने का मन बना लिया था शशी के पास कई फिल्मों के ओफर्स थे और उनके पास वक्त की काफी कमी थी वो एक साथ चार से पांच फिल्मों के लिए जबान दे चुके थे ऐसे में जब सत्यम शिवम सुद्रम की बात आई तो राजकपूर को भाई की बहुत सारी डेट्स चाहिए थी इसके साथ ही साथ राजकपूर ने शशी कपूर के सामने एक और शर्ट रग दी थी और वो शर्ट ये थी कि शेशिकपूर जिसन सत्यम शिवम सुंदरम की शूटिंग करेंगे उसन किसी दूसरी फिल्म के लिए शूट नहीं करेंगे हालकि शेशिके लिए राज साहब की ये शर्ट मानना आसान नहीं था शेशिकपूर ने एक इंटर्विव में बताया था कि राजकपूर की सुवधा के लिए उन्हें 24 घंटे काम करना पड़ता था दिन में 4 से 5 शिफ्ट करते थे और अपनी कार में ही सोते और या फिर किराई की टैकसी में राजकपूर को शेशिकपूर हमेशा टैकसी में भागते हुए देखते थे ऐसे में उन्होंने भाई को एक अजीब सा नाम दे दिया था इसके पीछे एक और वज़ा ये थी कि शेशिकपूर से पूरा वक्त ना मिल पाने की वज़ा से राजकपूर परिशान हो गए थे और इसी वज़ा से राजकपूर ने शेशिकपूर को टैकसी कह कर बुलाना शुरू कर दिया था तो ये थी कहानी राज कपूर की शशी कपूर को टैक्सी कहकर बुलाने की ऐसे ही दिल्चस्प स्टोरी इसके लिए आप देखते रहे है रिल डिवाइंड मैं मिलूंगी आप से नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाई